Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, gents half sweater, full sweater में, कैप में, मफलर में। तो देखिए फ्रंट साइड से इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो दोनों साइड ये सेम ही दिखाई देता है। कोई भी साइड आप यूज़ कर सकते हैं या दोनों साइड वाले प्रोजेक्ट में आप इसे डाल सकते हैं। तो देखिए इसको बनाने के लिए जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो 16 के मल्टीपल से होंगे, प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा होंगे और ये जो design है टोटल 20 रॉ का design है।
For my another patterns in English language, to check out my channel hashtag KnitwithSuman English. So let's begin for this pattern.
तो देखिए यहाँ पर मैंने 34 फंदे लिए हैं, 32 फंदे 16 के मल्टीपल्स लिए हैं, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं एस स्टिच के लिए। और यहाँ पर मैंने अभी तक कोई भी रॉ नहीं निकाली है। आप जो भी बॉर्डर बनाना चाहें वो बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं फर्स्ट रॉ राइट साइड। तो देखिए ये हमारी फाउंडेशन रॉ है जो कि हम एक ही बार रिपीट करेंगे, दोबारा इसे रिपीट नहीं करेंगे। First row right side foundation row. तो इस Fande को बुनकर लेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। धागा आगे करेंगे और जाई डालेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। यही दो फंदों का पैटर्न हम बार बार रिपीट करेंगे। धागा आगे लाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदा हम सीधा बना लेंगे। फिर से इसी पैटर्न को रिपीट करेंगे। धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर से धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर से धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर से धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर से धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा। एज स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। फर्स्ट फाउंडेशन रॉ कंप्लीट हो गई है। सेकंड फाउंडेशन रॉ, इस रॉ को भी एक ही बार रिपीट करेंगे, दोबारा इसे हम नहीं बनाएंगे। तो देखिए सेकंड रॉ और foundation row wrong side S T slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे ही रखेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो यही दो फंदों का पैटर्न बार बार रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर से धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से धागा आगे स्लिप करेंगे, लास्ट का स्टिच उल्टा बना लेंगे। तो देखिए सेकंड फाउंडेशन रॉ कंप्लीट हो गई है। ये हमारी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है। यहाँ से मेन पैटर्न स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट और राइट साइड एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा आगे ही रखेंगे और आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। यही दो फंदों का पैटर्न बार बार रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, फिर से धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो इसे ध्यान से देखिए, यही पैटर्न हम एंड तक रिपीट करेंगे। सभी रोज हम सेम ही बनाएंगे फर्स्ट रॉ की तरह। तो एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे लाएँगे, एक स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर से धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे करेंगे, स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएँगे, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, फिर से धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएँगे और एस सीधा बना लेंगे। ये देखिए फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है, सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड, फिर से रॉ फर्स्ट की तरह ही बुनेंगे, ऐसे स्लिप करेंगे, धागा आगे ही रखेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे रखेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएँगे। तो यही दो फंदों का पैटर्न फिर से बार बार रिपीट करेंगे, एक फंदा धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप कर लेंगे और आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएँगे। तो यही दो फंदों का पैटर्न हम बार बार रिपीट करेंगे। फिर से देखिए धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे करेंगे, स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे करेंगे, स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएँगे, स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे करेंगे, स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएँगे, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएँगे, फिर से धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, फिर से धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा और ए स्टिच उल्टा बना लेंगे। तो देखिए सेकंड रॉ कंप्लीट हो गई है। यहाँ पर हमने दो रॉ रिपीट कर कंप्लीट कर ली हैं। अब आगे row third, fourth, fifth, six, seventh and eighth same row first की तरह बुनकर कंप्लीट करेंगे। तो इसे मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमने रॉ एट कंप्लीट कर ली है। अब रॉ नाइन है राइट साइड। तो देखिए कैसे करेंगे row nine right side, as slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो देखिए अब यहाँ पर एट फंदे हम राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। तो फ्रंट लूप से हम दूसरी नीडल पर चार फंदे लेकर जाएँगे। ये दो पेयर हैं, इसको भी हम ये देखिए लेकर जाएँगे, तीन और चार।
इन चारों फंदों को आगे रखेंगे। अब पीछे वाले चार फंदे सेम हम पैटर्न डालते हुए बनाएंगे, जैसे हम पैटर्न बनाते आ रहे हैं उसे ही फॉलो करेंगे। धागा आगे लेकर आएंगे और एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे। फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो ये हमारा दो फंदों का एक पेयर हो गया। वन धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, टू। और यही दो फंदों का पैटर्न पेयर हम फिर से बनाएंगे। आगे वाले फंदे जो हैं इनको भी हम सेम ही बना लेंगे अपने पैटर्न को रिपीट करते हुए। जो पैटर्न हम डाल रहे हैं, धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। तो देखिए हमारा थर्ड पेयर हो गया ये। धागा आगे, एक फंदा स्लिप कर लेंगे और आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये हमारा फोर्थ पेयर हो गया है। और ये देखिए यहाँ पर हमने एट फंदे ट्विस्ट किए हैं, चार पेयर हैं, एक पेयर में दो फंदे हैं, तो यहाँ पर हमारे एट फंदे ट्विस्ट हो गए। अब नेक्स्ट एट फंदे जो हैं वो पैटर्न को फॉलो करते हुए हम बनाएंगे। तो देखिए धागा आगे लेकर आएंगे तो एक फंदा हम पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, वन, ये एक पेयर हो गया। फिर स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, टू, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, थ्री, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फोर। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा, यहाँ पर हमने एट फंदे जो हैं वो सेम बनाए हैं। ये हमारा सिक्सटीन फंदों का पैटर्न कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर हमने एट फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए हैं। ये देखिए इनको हमने ट्विस्ट किया और सेम पैटर्न फॉलो करते हुए इसको हमने बनाया है। एट फंदों को हमने सेम पैटर्न फॉलो करते हुए बनाया, फिर नेक्स्ट एट फंदे हमने पैटर्न को फॉलो करते हुए सिंपली बनाए हैं। तो एट फंदे हमने ट्विस्ट किए और एट फंदे हमने सिंपली फॉलो करते हुए पैटर्न को बनाए हैं। तो हमारा सिक्सटीन फंदों का एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है यहाँ तक। तो फिर से इसी पैटर्न को फिर से रिपीट करेंगे। तो फिर से देखिए धागे को आगे लेकर आएंगे और एट फंदे ट्विस्ट करेंगे राइट टू लेफ्ट। तो दूसरी नीडल लेंगे और उस नीडल पर हम इन फंदों को ट्विस्ट कर, शिफ्ट कर लेंगे। चार फंदों को, वन टू थ्री फोर, चार फंदे ये आगे रखेंगे और पीछे के चार फंदे सेम पैटर्न फॉलो करते हुए बनाएंगे। धागा आगे करेंगे, एक फंदा जो है वो पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे और आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। तो हमारा ये एक पेयर हो गया। धागा आगे करेंगे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो। अब आगे के दो पेयर और बनाएंगे तो हमारे यहाँ पर एट फंदे जो हैं वो ट्विस्ट हो जाएंगे। एक पेयर में दो फंदे हैं तो एट फंदे हमने ट्विस्ट किए हैं। फिर से धागा आगे करेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, थ्री, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फोर। ये देखिए यहाँ पर हमने ये एट फंदे ट्विस्ट कर लिए। अब नेक्स्ट एट फंदे सेम पैटर्न फॉलो करते हुए बनाएंगे। धागा आगे एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, वन, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, टू, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, थ्री, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फोर। एज इट इज सीधा बना लेंगे। तो ये देखिए यहाँ तक हमने दो पैटर्न कंप्लीट किए हैं। अब हमारे पास टेंथ रॉ है और रॉन्ग साइड है, इसे सेम रॉ फर्स्ट की तरह ही बनाएंगे। एज स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे ही रखेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा। तो यही दो फंदों का पैटर्न बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे। एक फंदा धागा आगे करेंगे, एक स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का, फिर से स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा। तो यही पैटर्न फॉलो करते हुए एंड तक ये सारी रो बुनकर कंप्लीट करेंगे। धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, फिर से स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे करेंगे, स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और लास्ट में एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये देखिए टेंथ रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा हाफ पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से यही टेन रॉ पर रिपीट करेंगे, लेकिन इस पैटर्न को शफल करेंगे। तो देखिए ये वाला पैटर्न यहाँ पर आएगा और ये वाला यहाँ पर आएगा। तो अब हम row 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 and 18 same row first की तरह ही बुन लेंगे। तो रॉ हम 11 टू 18 सेम रॉ फर्स्ट की तरह बुनकर कंप्लीट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने रॉ 18 बना ली है, ये इसकी रॉ 19 है। इसे हम ये देखिए इस पैटर्न को शफल करेंगे इस रॉ में, तो ये वाला हमारा जो पैटर्न है ये यहाँ पर आएगा और ये वाला यहाँ पर आएगा। तो देखिए कैसे करेंगे रॉ 19।
ऐसे स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, एट फंदे पैटर्न फॉलो करते हुए बनाएंगे, फोर पेयर बनाएंगे, दो फंदों का एक पेयर है, धागा आगे करेंगे, एक स्लिप करेंगे, आगे एक साइड से दो फंदों का एक फंदा, वन, ये देखिए धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे एक साइड से दो फंदों का एक फंदा, टू, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे एक साइड से दो फंदों का एक फंदा, थ्री, धागा आगे एक स्लिप करेंगे, आगे एक साइड से दो फंदों का एक फंदा, फोर। ये देखिए यहाँ पर हमने एट फंदे पैटर्न फॉलो करते हुए बना लिए हैं। तो ये हमारे फोर पेयर हो गए हैं। ये देखिए वन टू थ्री फोर। अब नेक्स्ट फोर फंदे जो हैं उनको हम राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू लेफ्ट इस तरफ को हम फोर फंदे हम दूसरी नीडल पर लेकर जाएंगे। तो ये देखिए एक्स्ट्रा नीडल लेंगे, फोर फंदे लेंगे, वन टू थ्री फोर, इनको आगे रखेंगे और पीछे वाले फंदे जो हैं उनको पैटर्न फॉलो करते हुए सेम बना लेंगे। तो फोर फंदे हम बुन लेंगे तो ये फोर फंदों का हमारे दो पेयर बनेंगे। धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और आगे की साइड से ये देखिए धागा आगे एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, फिर से धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, टू। अब आगे वाले फोर फंदे जो हैं उनको भी हम बना लेंगे सेम पैटर्न फॉलो करते हुए। ये भी हमारे दो पेयर हैं तो दो हमने बना लिए हैं। धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, थ्री, धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फोर। ये देखिए यहाँ पर हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। ये हमारा सिक्सटीन फंदों का पैटर्न है जिसमें हमने एट फंदे जो हैं वो पैटर्न को फॉलो करते हुए सिंपली बना लिए हैं और नेक्स्ट जो एट फंदे हैं उनको हमने राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किया है। तो ये हमारा जो पैटर्न है ये सिक्सटीन फंदों का पैटर्न है, इसे हमने कंप्लीट कर लिया है। फिर से इसी पैटर्न को फॉलो करेंगे और सेम बना लेंगे। तो फिर से देखिए धागा आगे करेंगे, एट फंदे हम बना लेंगे पैटर्न को फॉलो करते हुए और फोर पेयर हैं दो फंदों के। स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों के एक फंदा, वन, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों के एक फंदा, टू, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों के एक फंदा, थ्री, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फोर। अब हम एट फंदे इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से फोर फंदे आगे लेके जाएंगे, वन टू थ्री फोर, इनको आगे रखेंगे। अब पीछे वाले जो फंदे हैं इनको सेम पैटर्न फॉलो करते हुए बनाएंगे। धागा आगे एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदा, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। धागा आगे एक फंदा पाल वाइज स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, टू। अब ये हमारे आगे वाले फंदे भी सेम ही बना लेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, थ्री, धागा आगे करेंगे, स्लिप करेंगे, आगे की साइड से एक फंदा स्लिप कर लेंगे, धागा आगे करके आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फोर। और लास्ट में एस स्टिच है, इसको सीधा बुन लेंगे। तो ये देखिए यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हुए हैं। लास्ट में हमारी ट्वेंटी रॉ है, इसको हम सेम रॉ फर्स्ट की तरह ही बना लेंगे पैटर्न फॉलो करते हुए। एस टी स्लिप करेंगे, धागा आगे रखेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो यही दो फंदों का पैटर्न बार बार रिपीट करेंगे, एक स्लिप करेंगे और दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर से धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे स्लिप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये देखिए हमारी ट्वेंटी रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार-बार इसकी वन टू ट्वेंटी रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, जेंट्स हाफ sweater, फुल sweater में, बच्चों के sweater में। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.